भोजपुरी में आपको रातों रात लाइमलाइट मिल जाती है अगर आप किसी के खिलाफ बोल दें। किसी के खिलाफ मीन्स आप खेसारी और पवन के खिलाफ बोल दें तो अपने आप आपको लाइमलाइट मिल जाती है। लेकिन कभी-कभी आपको इस लाइमलाइट की ज़रूरत नहीं रहती है, लेकिन ये सितारे निशाने पर अपने कर्मों की वजह से आ जाते हैं। तो चलिए आज बताते हैं कि श्याम देहाती की जो पत्नी है वो अचानक से लाइमलाइट में आई। एक साल बाद श्याम देहाती की मौत के एक साल बाद उन्होंने कुछ चैनल्स को इंटरव्यू दिए, जहां पर उन्होंने खुलासा किया कि भोजपुरी के सुपरस्टार खेसारी लाल यादव ने उन्हें मदद की, पहल की, लेकिन अभी तक उनकी तरफ से कोई मदद उन्हें नहीं मिली है। साथ ही साथ यहां पर उन्होंने कई बड़े नामों का खुलासा किया, जैसे कि अरविंद अकेला कल्लू ने भी उन्हें मदद की पेशकश की थी, लेकिन अभी तक उनकी तरफ से भी कोई मदद उन तक नहीं पहुंची है। लेकिन इन सब में एक नाम उन्होंने ऐसा लिया जिसने सभी को बिल्कुल नहीं चौंकाया, क्योंकि दिनेश लाल यादव निरहुआ हैं ही कुछ इस तरह के जो कि मदद कर देते हैं और फिर उसका ढिंडोरा नहीं पीटते। लेकिन खेसारी लाल यादव के लिए तो ये कहावत सौ फीसदी सच हो रही है किसी खेसारी तो लोगों की इतनी मदद नहीं करते जितना वो ढिंडोरा पीट देते हैं। यहाँ पर श्याम देहाती की पत्नी ने भी कुछ इसी कदर ज़्यादातर उन्होंने ये सवाल खेसारी लाल यादव पर ही उठाए हैं, क्योंकि खेसारी लाल यादव के तरफ से सबसे ज़्यादा की अ, मदद की पेशकश की गई थी, लेकिन अभी तक ऐसा कुछ भी नहीं है कि उनके तरफ मदद का हाथ बढ़ाया है खेसारी ने, क्योंकि श्याम देहाती को गए हुए तकरीबन एक साल हो चुका है और इन एक सालों में दिनेश लाल यादव निरहुआ ने श्याम देहाती के बच्चों का और उनकी पढ़ाई लिखाई का पूरा खर्च उठाया, लेकिन जो वादे खेसारी ने किए थे वो अभी तक पूरे नहीं हुए। और ऐसे में जैसे एक न्यूज़ चैनल वाले ने इंटरव्यू लिया, उसके बाद कई लोगों ने धड़ाधड़ श्याम देहाती की पत्नी का इंटरव्यू लिया और वो अचानक रातों रात वायरल हो चुकी हैं और आज उनके बारे में हर कोई जानना चाहता है। लेकिन अब सुनने में आ रहा है कि पवन सिंह की तरफ से बहुत ही जल्द मदद श्याम देहाती की पत्नी को मिलने जा रही है। जी हाँ, और इस बात की पुष्टि जल्द ही पवन सिंह के ऑफिशियल सोशल मीडिया अकाउंट से भी कर दी जाएगी। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार gossip के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।